बिग बॉस ख़त्म हुआ और बिग बॉस में एक फ्रेंडशिप लास्ट के दिनों में बनी और वो फ्रेंडशिप थी टीना दत्ता और Priyanka चाहर चौधरी की। तो सभी लोग ये कयास लगा रहे थे कि क्या बात हो गई कि टीना दत्ता एक बार भी ना किसी पार्टी में पहुँची, ना किसी इवेंट में पहुँची, मतलब कहीं भी नज़र नहीं आई। और स्पेशली बात की जाए Priyanka चाहर चौधरी के साथ तो उन्होंने एक बार भी Priyanka से मिली नहीं टीना दत्ता। तो लोग सोच रहे थे कि ऐसा क्या हो गया, मतलब दोनों की फ्रेंडशिप ख़त्म हो गई क्या। अब इस पर रिस्पॉन्ड आया है टीना दत्ता का। चलिए आपको बताते हैं पूरी बात। उससे पहले आप चैनल पे आए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आपको बताते हैं क्या बात है। तो टीना दत्ता एक मीडिया इंटरेक्शन किया है टीना दत्ता ने, और जहाँ पे उनसे पूछा गया है कि भाई आप अभी तक टी Priyanka चाहर चौधरी से क्यों नहीं मिली, तो टीना ने कहा कि देखो अभी टाइम नहीं मिला, मैं भी अपनी चीज़ों में बिज़ी हूँ, Priyanka भी बहुत पार्टी है और इंटरव्यूज़ में बिज़ी है, तो हम दोनों ने बात की है और हम दो, एक ही दो चार दिन में ही मिल जाएँगे और हम मिलने भी वाले हैं, लेकिन अभी तक हम नहीं मिल पाए क्योंकि हम बिज़ी थे अपने अपने काम में, तो हम ज़रूर मिलेंगे और हमारा reunion ज़रूर होगा। तो ये जो भी लोग ये कयास लगा रहे थे कि इनकी फ्रेंडशिप ख़त्म हो गई, उनके लिए है कि भैया इनकी फ्रेंडशिप अभी ख़त्म नहीं हुई है, ये मिलेंगे, लेकिन अभी थोड़े बिज़ी थे इसलिए नहीं मिल रहे। तो ये वाली बात है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा क्या आप भी इंतज़ार कर रहे थे Priyanka और टीना के मिलने का, क्योंकि इंतज़ार काफ़ी लोग कर रहे थे। तो मैंने सोचा आप लोग के साथ ये वीडियो शेयर की जाए। वहीं टीना दत्ता से ये भी पूछा गया कि टीना आप बिग बॉस के घर को कितना मिस कर रही हैं, तो टीना ने कहा कि मैं इतना नहीं मिस कर रही हूँ, लेकिन हाँ मुझे वो सही लगता था कि सुबह जब हम उठते थे तो एंथम बजता था, वो सही लगता था। फिर टीना से ये पूछा गया कि MC Stan वाल, MC Stan जिस तरीके से शो जीत गए उस पर आपका क्या कहना है, जो आपने कमेंट करा था। तो टीना ने कहा कि हाँ मैंने कमेंट किया था, लेकिन मैंने कोई नेगेटिव वे में कमेंट नहीं किया था, मैंने सिर्फ यही बोला था कि MC Stan वो बच्चा है, जैसे मैं जब पढ़ाई करती थी तब मैं पूरे साल नहीं पढ़ती थी और लास्ट के डेज़ में मैं पढ़ाई करके और मैं 80% मार्क्स लेके जाती थी, मैं वैसी बच्ची थी। तो वैसे ही MC Stan भी है कि उसने पूरे सीज़न कुछ भी नहीं किया और लास्ट में थोड़ा बहुत पढ़ाई कर ली उसने और वो जीत गया, ट्रॉफी लेके चला गया। तो मैंने सिर्फ यही बोला था। तो ये वाली बात टीना दत्ता ने कही है। आप मुझे बताइएगा कि आप कितने एक्साइटेड हैं टीना और Priyanka को साथ में देखने के लिए। आ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा अपना, बाय।